जै मातादी दोस्तों आज हमारे याप मैं संजेराज गवरी नंदन आपका लाडला संगितकार ऐसे आप लोग कहते हैं और आशिरवाद देते रहते हैं तो आज बहुत कुछी की बात है कि हमारे यहाँ पे क्या कहूं लखाजी खुद आज यहाँ पे दो गाने उन्होंने ग आज लगाए यह दोनों मेरे भाही लोग सचीन सतीश तो मैं चाहता हूं कि जादा इस बारे में इस बारे में इस बजन के बारे में और इन दोनों के बारे आप पुछ क्याना चाहेंगे जै मातादी जै मातादी बड़ा अच्छा लगा संजे राज गौरी नंदन इस पर गड़पनी सेट के इन पर बहुत करपा है एक मिजाज होता है गाने का और रिदम अच्छा बसता हो तो गाने में फिर और दुबना मजा आता है बहुत अच्छा लगा बहुत अच्छी तरजे बनाई इनोंने और रिदम का तो खेर जवाबी नहीं है और मैं उमीद करता प्रेम किमारानी के भक्तों को ये दोनों भजन बहुत पसंदाएगे मैंने कोशिश की है आपका अशिरवाद चाहिए इसे जरूर पसंद कीज़ेगा और अशिरवाद दीजिएगा जए हो जय हो जय हो जबत अच्छी वाग एटिए अच्छी लगा लगाए लग्वाध ल और जो अनुजा क्रिशन से पूरा जनोंने म्यूजिक बनाया है और जो इसको रिलीज करेंगे बड़े सुंदर भजन बने हैं मा की महिमा गाई गई है कोशिश की है मैंने और जिसमें एक पंजाबी भजन है और एक माता का हिंदी में भजन है मुझे पूरी उमीद है कि महरा करता हूं कि ये किसी अच्छी म्यूजिक कंपनी को ये दोनों भजन सुनाएं दिखाएं और वो बढ़िया से इसका परचार करें ताकि मा की महिमा दूर दूर तक जा सके जिसे देख भी सके लोग सुन भी सके चैमाता लिए अज तो सोने पिस हो आगा ऐसा दीन है माता तो मैं आज बहुत खूश हूं कि इतना सारा मतलब जो गाने बने हैं पता नहीं कैसे बने लेकिन जो भी है मतलब दादा को नजर रखते हो ये गाने बने हैं मा गित गरपा होई बस तो हमेशा यह कोशिश प्रेस करते रहता हूं कि सिंगर जैसे सिंगर वैसा उसका जो तो आप सबको ये दो गाने मैं कोशिश कर रहा हूं के बड़ी बेड़े फ्लैटफॉर्म पे लेके आउं आप लोग आशिरवाद दें जय मतारी जो भी मेरे भाई नया मकान बनाए नई बिल्डिंग बनाए उसे जरूर ध्यान से सुने और इस पर ध्यान दे कि कैसे शब्द हैं इसमें और बड़े इच्छे शब्द लिखे हैं और म्यूजिक का तो ख़या जवाब नहीं इसको क्रेडिट जाता है इस शब्दों को अमिद दीप शर्मा जी को कि उन्हों नहीं ये अईडिया उनकी दिमाग में आई है तो आइम स्वा हैपी पस बाकी तो म वर्दिन दी वर्दानी है हर वर्दिन दी वर्दानी है मेरी मादी हो निशानी है मेरी मादी हो निशानी है जो मां के भगता हैं वो तो जानते हैं कि मां बिन मांगे ही जोलियां भरने वाली है और मुझ पर बहुत किरपा है मातारानी की ये मेरा मैं मैं खुद एहसास करता कि वाके महाराने की बहुत किरपा है जो अब इतनी धलती उमर में भी मागवा रही है यह उनके किरपा नहीं तो और क्या है आपका विया शिर्वास चाहिए जुरूर सुनिये कैसे और जुरूर पसंद कीजिए यह पंजाबी भेट में ही कौंगा कि मैंने इसको डेटिक सब्सक्राइब तो यह उसमें से मैंने प्रेजिंट किया है आप लोगों को पहुत पसंद आएगा और आप लोग का शिर्वात देंगे इसमें पंजाबी फोल्क जलग बिलेगी आप बिल्कुल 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 इस तरह से नवरात्री उस्तों में आपके काफी जाने आपने किया कुछ तयारे के यह कि गरवाराज में कहीं आपका जो प्रोग्राम होने वाले कर पुछ की वारे कुछ बताए मुजिकल प्रोग्राम के वारे में अभी तो नहुरातरी 15 अक्टूबर से में शुरुवात है और काफी भक्तों के मैसेज है मेरे पास में और दिली से चंदरपूर फिर वहां से यूपी जाएंगे लखनौ फिर आएंगे दिली और हर जगा एक नया रंग होता है जैसे मा की पुझा तो सारे विश्व में होती है जहां देश विदेश जहां भी मैं गया मां के भक्तों की कमी नहीं देखी और मेरी शुरू से ये आदत ही रही है कि मैं हर एक रंग का भजन मा के भक्तों के सामने रखूं जिसमें पंजाबी तो होता ही है हिंदी होते हैं भुषपुरी होते हैं और विशेष गरवा का रंग होता है डांडिया का भी होता है तो ऐसे ऐसे जहां भी भग सुनने वाले जो मुझे दिमांड करते हैं तो मै कोशिश करता हूं कि उनकी मान पुरी हो और बहुत जल्दी मराथी में भी एक माता का भजन आएगा और श्रीव भगवान का भजन पापजी गाएंगे सब्सक्राइब ने दो अच्छे गाने बनाये हैं और वह एक मराथी इंसान है और उनने पंजबी स्थेल का गाना है और क्या है आपसे उसमें आपका क्या कहना है नहीं बहुत बढ़िया कोशिश किये और मुझे पूरी उमीद है कि आप सारे से सुनने वाले बहुत पसंद करेंगे क्योंकि शब्द जो आते है वो तर्ज पे निरबर होते हैं अगर तर्ज अच्छी बनी हो तो शब्द अपने कर दो एच्छी पूर्टते हैं मुक्से और मुझे अच्छा लगा गाएं और मैं यहीं उमीद करूंगा कि आप ऐसे ही लगे रहे और संजी जी वर एक सिधी हासिल कर रहे है ए छिएजार गाने का मुजिक का रिकॉर्ड उंके नाम से इनिया बुक रिकॉर्ड ब्याने वा झाल झाल